रक्षित, जरा वो तस्वीरें आसपास की दिखाइए और बताएं कि क्या जानकारी इस वक्त आपको और वहां से मिल पा रही है।
देखिए, सबसे पहली तस्वीर हम A B P news के दर्शकों को दिखाना चाहेंगे उन चौदह डिब्बों में से एक डिब्बे की जिसमें इस वक्त हम मौजूद हैं। जो चौदह डिब्बे डिरेल हुए हैं उनमें से एक में हम मौजूद हैं और हादसा कितना भीषण रहा उसकी तस्दीक करती हुई ये पहली तस्वीर जो है वो आप देख सकते हैं कि ये जो कोचेज हैं एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड थी, तो जो पीछे वाला जो कोच था जब वो आगे वाले कोच से टकराता है तो उसके बाद में अगले कोच पे कितना प्रेशर पड़ता है उस बात की तस्दीक करती हुई ये तस्वीर जो है वो आप देख सकते हैं। इसके बाद में अब आपको हम बाहर की तस्वीरें दिखाना चाहेंगे, वो तस्वीरें जो कि लोगों को बेहद विचलित कर सकती हैं, क्योंकि इतना दर्दनाक हादसा है कि जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती थी और जिस हादसे को जाहिर सी बात है रोका जा सकता था। ये देखिए कि इस कोच के ठीक पीछे आपको दूसरा कोच जो है वो नजर आएगा कि किस तरीके से कोच जो है वो डिरेल हुए हैं, पटरी से उतरकर नीचे की तरफ पूरा मिट्टी में जाके ये धंस गया है। और इसके पीछे की तस्वीर देखिए, ये जो कोच इस वक्त आपको नजर आ रहा है दरअसल ये एक स्कूल है, एक घर है उसके बगल में जिसमें ये डिब्बा घुस गया और इस कितना दर्दनाक हादसा रहा होगा, जो लोग इस बोगी में मौजूद होंगे उनकी क्या हालत हुई होगी ये कल्पना से भी परे है। इतना दुखद हादसा। यहाँ पर बिजली की लाइन आप देख सकते हैं कि ये बिजली की लाइन थी, बिजली की लाइन को तोड़ता हुआ डिब्बा जो है वो इसके अंदर जा धंसा। इसके अलावा कुछ और तस्वीरें जो चौदह डिब्बे जो पलटे हैं उन्हीं की हम लगातार तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखाने की कोशिश करते हैं। ये तीन डिब्बों की हमने तस्वीरें दिखाई, अब इसके बाद में आपको आगे के डिब्बे की तस्वीर दिखाते हैं, उस चौथे डिब्बे की तस्वीर जो कि पूरे तरीके से पलट गया। उसके आगे एक और पांचवा डिब्बा आप देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर ये पांच डिब्बे सबसे ज्यादा जो हैं वो क्षतिग्रस्त हुए हैं, सबसे ज्यादा लोग जो चोटिल हुए हैं, जो घायल हुए हैं और जो मृत हैं वो इन्हीं में से निकले हैं, क्योंकि जब इसके पीछे की तरफ लगभग दो या तीन बोगी पीछे छोड़कर रेलवे ट्रैक जो है वो वहां से कटा हुआ है। उत्कल एक्सप्रेस ट्रेन है, अपनी रेगुलर स्पीड पर चलती है, किसी तरीके का कोई एस ओ एस नहीं दिया जाता है। मौके पर रेल की पटरी कटी हुई हमने ए बी पी न्यूज पर अपने दर्शकों को दिखाई, वो इस बात की तस्दीक करती है। स्थानीय लोगों ने इस बात की पुष्टि की कि जो गैंगमैन है रेलवे के वो यहाँ पर काम कर रहे थे। सुबह से ही लगातार बारिश हो रही है मेरठ के इलाके में और उसी की आप बानगी देख सकते हैं यहाँ पर कि ये गीली मिट्टी आपको नजर आएगी, क्योंकि आज सुबह से ही बारिश हो रही थी। लोगों का कहना है कि जैसे ही बारिश रुकती है उसके बाद में गैंगमैन जो है दोबारा से काम करना शुरू करते हैं और जब ट्रेन आती है तो ऐसा स्थानीय लोगों का दावा है कि उस समय पे भी काम चल रहा था और जो गैंगमैन थे वो मौजूद थे और काम चल रहा था, लेकिन जब ट्रेन अपनी रेगुलर स्पीड से आती है तो वो गैंगमैन दौड़कर हट जाते हैं। किसी तरीके का कोई सिग्नल संभवतः उनकी वजह से नहीं दिया गया। घोर लापरवाही जो है वो रेलवे डिपार्टमेंट की तरफ से यहाँ पर देखने को मिल रही है और पूरा का पूरा हादसा जो है वो वाकई में टाला जा सकता था। सिर्फ और सिर्फ रेलवे की लापरवाही की वजह से ये हादसा फिलहाल होता हुआ दिख रहा है। जी
बिल्कुल रक्षित, और यह सिर्फ लापरवाही नहीं है, जानलेवा लापरवाही है, जानलेवा चूक है जिसकी वजह से इतने लोगों की जान गई है। आपके आसपास जो लोग नजर आ रहे हैं उनमें से कुछ चश्मदीद भी होंगे जिन्होंने अपनी आंखों से यह हादसा देखा होगा, जरा उनसे बात कीजिए रक्षित।
जी बिल्कुल, यहाँ पर स्थानीय लोग हैं मौजूद जो कि यहाँ पे आसपास ही रहते हैं और आप देख सकते हैं कि ये मेरे बिल्कुल बगल में ट्रेन का डिब्बा है और घरों की दूरी दिखाना चाहूंगा कि महज बीच में एक जो है वो छोटी सी रोड है यहाँ पर जो आपको नजर आएगी। और स्थानीय लोग हैं। भाई साहब, आप लोग यहीं के रहने वाले हैं, क्या क्या देखा आप लोगों ने यहाँ पे?
जगत कॉलोनी के रहने वाले हैं। जब आई ट्रेन तो बहुत तेजी से एकदम पलटी है। चौधरी जगत सिंह के मकान के सामने पूरा तहस नहस हो गया इनका मकान, और चोट भी आई इनके मकान में लोगों को, और काफी आदमी मरे भी हैं ट्रेन में। जिन लोगों कॉलोनी वाले ने बचाया
अच्छा, जो जो लोग यानी कि जो लोग ये ये तस्वीर हम दिखाना चाहेंगे आ, अपने दर्शकों को कि जो लोग ये जो ट्रेन का डिब्बा है ये जिस घर में गया, आपका कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो लोग थे जो इस वक्त घर में मौजूद थे उनको भी चोट आई है।
उनको चोट आई है। चौधरी जगत सिंह को चोट आई है। चौधरी जगत सिंह का ही मकान है ये, जिनको चोट आई है।
इसके बगल में एक स्कूल भी बताया जा रहा है कि एक इंटर कॉलेज भी है, इंटर कॉलेज आगे वाला।
इंटर कॉलेज है, इनके भाई साहब का है। हाँ जी, सुरेंद्र अहलावत जी का स्कूल है, इंटर कॉलेज है, उसमें भी काफी नुकसान हुआ है उधर में।
तो लोगों का, स्थानीय लोगों का ये कहना है कि जब हमने आगे बात की कि जो रेलवे की पटरी का एक हिस्सा कटा हुआ है, यहाँ पे काम चल रहा था सुबह से, और जब ट्रेन आती है तो जो लोग काम कर रहे थे वो अचानक से ट्रैक से हट जाते हैं, तो क्या ऐसा हुआ?
हाँ जी, हाँ ऐसा ही हुआ जी, ऐसा ही हुआ। ट्रेन से वो अलग हट गए और ट्रेन स्पीड से निकली है, सौ से भी ज्यादा स्पीड से ट्रेन थी।
यानी कि जो लोग काम कर रहे थे या तो उनको ये अंदाजा नहीं था कि ट्रेन आएगी और ट्रेन को भी किसी भी तरीके से नहीं बताया गया, किसी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं थी कि, कि आगे ट्रेन की पटरी कटी हुई है।
उनको कोई सूचना नहीं। हाँ जी, उनको कोई सूचना नहीं दी गई होगी किसी भी तरह से, तभी वो अपना अलग हो गए, और नहीं तो लाल झंडी लगाते हैं जिस समय ये होता है। इस
अच्छा अच्छा इस इस ट्रैक पे बता रहे हैं कि इस ट्रैक पे पिछले कई दिनों से काम चल रहा है, क्या ये सच है? पहले भी इस पे काम चलता रहता है इस ट्रैक पे?
हाँ, चलता रहता है। ये एक महीने पहले भी हादसा होने से टला है इस पे। उस पे एक यहाँ स्कूल में कर्मचारी है, उसने अपने घर से कपड़ा लेके बचाया था जब भी इतनी पटड़ी कट रही थी।
चौधरी जगत सिंह के बयान जो नौकर है, हाँ
अच्छा, तब भी पटरी कटी हुई थी।
तब भी पटरी
तब भी इतनी पटड़ी कटी हुई थी, वो घर से भागा।
कि, कितने दिन पहले का हादसा है?
एक सवा महीने पहले की बात।
करीब एक डेढ़ महीने का है। चौसठ पाँच सौ साठ गाड़ी रुकी थी इसी के सामने, आधा घंटा खड़ी रही खतौली में, डिले हुई सुबह गाड़ी। चौधरी संगत सिंह के नौकर थे जिसने गाड़ी को रोका लाल साड़ी लेकर के सामने से।
और सूचना दी गई स्टेशन पर, कोई उसके बाद कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई खास इस पे।
तो ये एक और बेहद बहुत बड़ी चौंकाने वाली बात है कि इस ट्रैक पर लगातार काम चल रहा है पिछले कुछ दिनों से, और चंद दिन पहले भी ऐसा हादसा स्थानीय लोगों की सूझबूझ की वजह से टला था, लेकिन रेलवे के लोगों ने इससे कोई सीख नहीं ली और आज आखिरकार ये दुखद जो घटना है, जो हादसा है, ये यहाँ पर मेरठ के और मुजफ्फरनगर के बीच में खतौली में हो गया। जी
रक्षित, आप वहां घटनास्थल पर मौजूद हैं, कई लोगों से आपकी बातचीत भी हुई होगी। क्या जानमाल का कितना बड़ा नुकसान हुआ है, इस बाबत किसी तरह का कोई आंकड़ा आपको मिल पा रहा है? पुख्ता तौर पर कोई जानकारी मिल पा रही है?
जी देखिए, यहाँ पर इस बारे में हम अपनी तरफ से कोई पुष्टि नहीं करना चाहेंगे किसी भी तरीके की, क्योंकि जितने मुंह उतनी बात, अलग अलग नंबर्स, अलग अलग फिगर्स आ रहे हैं, लेकिन फिर भी एक बार स्थानीय लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, जब से ये हादसा हुआ पांच बज के चालीस मिनट पे उत्कल एक्सप्रेस यहाँ पहुंचती है, दुर्घटना होती है, जान माल की कितना नुकसान हुआ होगा, कितनी एम्बुलेंस आई, कितने लोग चोटिल हैं, कितने लोगों की मौत हुई?
लगभग पचास आदमी तो जो है मरे हैं और चार सौ पाँच सौ आदमी के करीब जो है चोट लगी है जिनको। हम यही मौके पे थे, उस समय मौजूद थे।
मैं वहीं से आया हूँ,
अच्छा, आप आप वहीं पे मौके पे थे,
वो क्या कहते हैं, मैं वहीं से आया हूँ। मैं उसमें से आया हूँ सरकारी अस्पताल में से। अभी मेरा खून भी है, कम से कम भी सत्रह आदमी मैंने अपने हाथ से वहां इंजर्ड हो गए थे, वे उन्हें रखवाए, डेड बॉडी थी उनकी, उसमें रखवाई है एम्बुलेंस में
यानी कि लोगों लोगों को चोट काफी ज्यादा लगी है यहाँ।
ज्यादा थी।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा खून है, बहुत ज़्यादा है।
मेरा खून बहा, मैंने सारे रखवाए।
अब भी डिब्बे के पास पाँच सात आदमी दबे हुए हैं। मैं पढ़ रहे मैं पढ़।
अच्छा, अभी अभी भी और लोग दबे हुए हैं।
डिब्बे के नीचे डिब्बे के नीचे दबे पड़े हैं, जो डिब्बा उठने के बाद ही निकलेंगे।
अभी एक बच्चे का पैर दिखाई दे रहा है।
औरत है, बच्चे हैं जो दिखाई भी दे रहे हैं। हाँ।
ईश्वर ना करे कि मृतकों की जो संख्या है वो बढ़े, लेकिन स्थानीय लोगों का यही दावा है, यही कहना है कि अभी भी बहुत सी जानें जो हैं वो ट्रेन के अंदर दबी हुई हो सकती हैं। लगातार जिस तरीके से ये पूरा का पूरा घटनाक्रम यहाँ पे सामने निकल के आ रहा है कि इससे पहले भी इस ट्रैक पर काम चल रहा था, लेकिन रेलवे की शायद इससे बड़ी कोई लापरवाही नहीं हो सकती। जिस तरीके का लापरवाह रवैया मंत्रालय का, रेल मंत्रालय का यहाँ पर देखने को मिला, रेलवे का यहाँ पर देखने को मिला, वो वाकई में बेहद दुखद है। जी।
बिल्कुल, बहुत ही दुखद है। और एक बड़ा सवाल यह भी कि ऐसे में क्या जवाबदेही तय होगी, जिम्मेदारी तय होगी। मैं आपके पास रक्षित दोबारा लौटता हूं, लेकिन अपने दर्शकों को बता दें, बड़ी खबर यह भी चश्मदीदों ने कहा कि अभी भी कई लोग दबे हो सकते हैं और ऐसे में जो जान माल का नुकसान हुआ है वो जो आंकड़ा है वो और ज्यादा बढ़ सकता है। चश्मदीदों के मुताबिक मारे गए लोगों की संख्या और ज्यादा बढ़ सकती है। तो रेलवे की जानलेवा लापरवाही, कई लोगों की जान चली गई और अभी भी कई लोग वहां पर दबे हुए हैं।
मुजफ्फरनगर में कलिंग उत्कल ट्रेन हादसा। ABP NEWS ने रेलवे की जानलेवा चूक को किया बेनकाब। मरम्मत वाली पटरी पर ट्रेन को मिली थी हरी झंडी। टूटी हुई पटरियों से गुजरने दी गई ट्रेन। रेलवे की गलती से देश के नागरिकों की मौत। सबूतों के साथ देश को सच दिखाया। ABP NEWS संवाददाता रक्षित सिंह का बड़ा खुलासा।
ये है ABP NEWS, आपको रखे आगे।